हाय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा आठ इतिहास हमारा भारत तीन और पाठ नंबर नौ Haryana Board की किताब आपकी है। तो पाठ का नाम है 1857 की महान क्रांति। बहुत ही प्यारा चैप्टर था, बट आज की इस वीडियो में हम करेंगे इसके Important Question Answer. आपको जो है हर एक चैप्टर के नोट्स, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यूज, ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करा दी गई हैं। आप जो है वेबसाइट के वेबसाइट पे प्रोवाइड करा रखी है रिटर्न के साथ में, और वीडियोस भी हैं। तो प्लेलिस्ट और पेज दोनों लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ में कमेंट के अंदर भी डाल रखे हैं ताकि आपको सुविधा हो सके, पूरा इजीली जो है आप इसको एक्सेस ले पाओ। चलो अब शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। ये जो क्वेश्चंस है ये आपके एग्जाम्स में आने के चांसेस तो रहेंगे ही। चलो शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हमारे पास में 1857 की महान क्रांति के लिए उत्तरदायी राजनैतिक कारण क्या थे। देखो मैंने चैप्टर के जब अभ्यास के प्रश्न उत्तर आपको करा रहा था उस टाइम पे भी आपको बताया था ये बात कि भाई हर एक जो पॉइंट है ना, मतलब कि राजनीतिक कारण, सामाजिक कारण, धार्मिक कारण, सैनिक कारण, तत्कालिक कारण, तो इनके ऊपर जो है डेडिकेटेडली क्वेश्चन बन सकते हैं और आपको जो है तकलीफ ना हो, टेंशन नहीं लेनी भाई कैसे क्वेश्चन बनेगा, तो उसके लिए मैंने बना के आपको प्रोवाइड करा दिए हैं। अब यहाँ पे हमसे क्या पूछा गया, राजनैतिक कारण, यानी कि एक 1857 की जो क्रांति हुई उसके लिए राजनीति के अंदर क्या-क्या पंगे हो रहे थे जिसकी वजह से ये क्रांति हो गई थी। तो यहाँ पे जैसे मैंने पॉइंट बना बना के ऐसे लिख रखे हैं ना, आपको भी पॉइंट बना के लिखने हैं ताकि आपको एग्जाम में आसानी से नंबर मिल सके। देखो आपको बता देता हूँ, वैसे तो सर सारी वीडियो में बताता हूँ, लेकिन इस वीडियो में भी बता देता हूँ आपको कि अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन आता है, ध्यान से सुनना, पाँच नंबर का आता है तो आपको मिनिमम पाँच पॉइंट लिखने हैं, ठीक है। ये जो बिंदी सी बना रखे पाँच लिखने हैं। अगर ये आता है तीन नंबर में तो आपको तीन पॉइंट लिखने हैं, दो नंबर में आता है तो दो पॉइंट लिखने हैं, एक नंबर में नहीं आएगा, टेंशन मत लो। दो नंबर में चांसेस कम है, मतलब पाँच में देंगे या तीन में देंगे, तो आपको तीन में आता है तो तीन ही पॉइंट लिखना, सारा भरने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए आपको। अब ये जो है पॉइंट बना के इसीलिए बोल रहा हूँ, नहीं तो भाई पूरा आप तो एक अनसीन पैसेज बना दोगे वहीं पर और फिर पता है आपको फिर नंबर बहुत बढ़िया आएंगे ना। तो आराम से लिखना, ज़्यादा लिखना भी नहीं है, ठीक ठाक बने हुए हैं। और हाँ, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है लॉन्ग क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप देखोगे ना पूरी बुक में से, तो जो लॉन्ग क्वेश्चन है बड़े बड़े पाँच पाँच नंबर के जो पर्सन आएंगे या तीन नंबर के, वो इस चैप्टर में से आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आप कोई ये चैप्टर बहुत अच्छे से करना है। चलो पॉइंट बता देता हूँ यार, फालतू बक बक कर रहा हूँ मैं बहुत ज़्यादा। तो निम्नलिखित राजनीतिक कारण थे तो सब लिख देते हैं। अब पहला कारण था अंग्रेजों द्वारा मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को लाल किले छोड़ने के आदेश दे देना। उन्होंने आदेश दे दिया था, लाल किले में रहता था बहादुर शाह जफर मुगल सम्राट, तो इसको जो है बोल दिया कि तू यहाँ से चला जा, छोड़ के चला जा, अब से तू जो है मुगल सम्राट नहीं रहेगा। मुगल सम्राट का सिक्कों पर नाम अंकित ना किया जाना। अब मुगल सम्राट बहुत सालों से, कुछ सौ सालों से, मतलब दो सौ चार सौ सालों से राज करते आ रहे थे, तो अब जो ये मुगल सम्राटों का सिक्के चल रहे थे उनके, उन पे से नाम ही हटा दिया। तो जो लोग उनके फेवर में थे, जो लोग उनको पसंद करते थे, उनको नफरत हो गई इस चीज़ से।
नाना साहब की पेंशन बंद कर देना। अब नाना साहेब एक काफ़ी बड़े नेता थे, उनको पेंशन आती थी यार, लेकिन सरकार ने, अंग्रेजी सरकार ने इसको बंद कर दिया, जिसकी वजह से भी क्रांति हुई। झांसी का अंग्रेजी साम्राज्य में विलय करना। झांसी एक बड़ा जो है केंद्र हुआ करता था और उसका जो है संतान ना होने की वजह से लैप्स की नीति के तहत उसको जो है अपने इलाके में अंग्रेजों ने मिला लिया, अपने साम्राज्य में मिला लिया उसको। तो उसकी वजह से लोग भड़क गए भाई, क्रांति हो गई बाद में। तो ये था, ये मेन रीजन थे। अवध पर कुप्रबंधन का आरोप लगाकर अंग्रेजी साम्राज्य मिलाना, मतलब कि तुमने मैनेजमेंट अच्छा नहीं कर रखा, तुम्हारी मतलब ऐसा होता है ना कि सरकार तो मैनेज करेगी भाई, लोग राजा मैनेज करेगा कि उसकी जनता कैसे रहेगी कैसे नहीं रहेगी। अंग्रेजों ने बोला कि तुम्हारा मैनेजमेंट बहुत वाहियात है, हमको दे दो ये राज्य, तुम निकल लो, कल्टी हो लो साइड में। तो ये भी मामला हो गया था। <clears throat> तो ये कुछ कारण थे जो कि राजनीतिक कारण बताए जाते हैं। अब जो है हमसे पूछा गया, भाई ये ऊपर से क्यों छिप जाता है यार, ये पता नहीं। चलो देखते हैं दूसरा क्वेश्चन है, 1857 की महान क्रांति के लिए उत्तरदायी सामाजिक कारण क्या थे। हमको क्या बताना है, सामाजिक कारणों के बारे में इसमें बताना है, समाज के अंदर क्या चल रहा था उस टाइम पे। तो निम्नलिखित कारण थे, भारतीयों को बलपूर्वक ईसाई बनाना। भारतीय जो लोग थे, हिंदू धर्म के हो गए या मुसलमान हो गए, उनको ज़बरदस्ती ईसाई धर्म में परिवर्तित करने की कोशिश की जा रही थी। मैकाले द्वारा शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी बनाना। भारत में संस्कृत चलती थी, उर्दू चलती थी और भी कुछ भाषाएं थी, लोकल भाषाएं बोल कह सकते हो आप। तो वो जो भाषाएं चल रही थी उनको हटा के उन भाषाओं को नहीं पढ़ाया जाएगा अब से स्कूल में, अब से आपको पढ़े पढ़ाई जाएगी इंग्लिश। आज भी पढ़ाते हैं यार, क्या ही करें, है ना। आपको तो हिंदी में पढ़नी पड़ रही है, लेकिन कोई बात नहीं। जो स्टूडेंट ये सोच रहे हैं आज के टाइम में Hindi is the legendary language, उसके अलावा कोई लैंग्वेज बेस्ट नहीं है, तो भाई क्या ही बोले उनको, तो है ना। सारी लैंग्वेज अपनी अपनी इंपॉर्टेंस रखती है। उस टाइम पे लोगों को समझ आ गया, लेकिन भाई आज के टाइम पे तो किसी को नहीं आना। ये जो है इस बंदे ने, मैकाले नाम के बंदे ने अंग्रेजी चालू करवा दी हर जगह पे, बोला हिंदी विंदी सो जो भी भाषा है तुम्हारी छोड़ दो इसको, ये बेकार भाषा है। सरकारी स्कूलों में बाइबल का अध्ययन अनिवार्य कराना। अब हिंदुस्तान, भारत किसका देश था? या तो भारत में हिंदुओं का देश था खास तौर पे और कुछ मुसलमानों का। अब यहाँ पे जो है खास तौर पे गीता और ये जो धार्मिक पुस्तकें थी अपने देश वालों की, तो उनको पढ़ाना चाहिए था, लेकिन नहीं, उन्होंने अपने धर्म की, ईसाई धर्म की प्रसिद्ध किताब, पवित्र किताब बाइबल को पढ़ाना शुरू कर दिया स्कूलों के अंदर, अनिवार्य कर दिया कि तुमको पढ़नी ही पढ़नी है। तो वो पंगा हो गया, उसकी वजह से लोग भड़क गए। रंग और नस्ल के आधार पर भारतीयों का अपमान करना। अब उनको हम गोरे कहते थे, अंग्रेजों को जानते हो ना, गोरे कहा जाता था। तो इन्होंने जो है तुम काले हो, तुम असभ्य हो, ऐसे बात बना बना के जो है लोगों के अंदर जो है अपमान करते थे भारतीयों का, तो उसकी वजह से भी लोग भड़क गए। सामाजिक एवं धार्मिक रीति रिवाजों में अनुचित हस्तक्षेप करना, जो रीति रिवाज है, जो तो परंपरागत तरीके थे हमारे, उनको बार बार रोकना, प्रतिबंध लगाना। बीच में तो हुआ था कि कुछ त्योहारों पर प्रतिबंध लगा दिया कि तुम त्यौहार ही नहीं मना सकते। तो ऐसी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हुई थी जिसकी वजह से लोगों, जो सामाजिक लोग थे, जो आम जनता थी, वो भड़क गई थी अंग्रेजों के खिलाफ।
अब ये जो है ऐसा नहीं है भाई, या आप सोच रहे हो कि यार एक साल में मतलब ऐसा क्या हो गया अठारह सौ सत्तावन में कि सारा बवाल एक ही साल मचा। ये धीरे धीरे परिणाम हुआ था, लगभग सौ साल के बाद में जाके ये क्रांति हुई थी। सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था प्लासी का युद्ध, सबको याद होगा ना, मैं हर एक वीडियो में बता भी रहा हूँ यार कि याद करना है वो वो तारीख याद कर लो प्लासी के युद्ध कब हुआ था। अब उस तारीख से लेकर पूरे सौ साल के बाद ये क्रांति हुई थी और इस सौ साल के बीच में लोगों को कभी कोई दिक्कत कर रही है अंग्रेज, कभी जो है कुछ दिक्कत कर रहे हैं, तो धीरे धीरे जो है वो गुस्सा इकट्ठा होता और एकदम से भड़क गई वो सारी जनता, ठीक है, ऐसा हुआ था। अब हमसे पूछा गया है धार्मिक कारण क्या थे। धार्मिक कारण पूछ ले या फिर आपसे पूछ ले सामाजिक कारण, ये दोनों कारण सेम टू सेम है, बट मैं यहाँ पे या लिख के ऐसे लिख देता लेकिन अच्छा सा नहीं लगता ना, तो धार्मिक कारण अलग से पूछ लेते हैं। कुछ स्टूडेंट को लगता है भाई यार ऐसे मतलब नहीं करना चाहिए आपको कि या लिख रहे हो, कई बार क्वेश्चन याद ही नहीं रहता आपको कि ये क्वेश्चन भी याद करना चाहिए था, तो इसलिए मैंने इसको अलग से लिखा है क्योंकि पॉइंट चैप्टर इंपॉर्टेंट है और याद करने हैं आपको ये पॉइंट्स, ठीक है ना। चलो ये वाला सेम टू सेम क्वेश्चन है दूसरे क्वेश्चन जैसा, तीसरा क्वेश्चन बस पर्सन बदल गया। चलो चौथा प्रश्न देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के लिए उत्तरदायी सैनिक कारण क्या थे। हमने कौन कौन से पढ़ लिए, राजनीतिक पढ़ लिए, धार्मिक पढ़ लिए, सामाजिक पढ़ लिए, सैनिक कारण क्या थे। ये उस समय का सबसे बड़ा पंगा था जिसकी वजह से ये क्रांति खराब हो गई। मतलब कि भाई हुआ क्या था, तारीख निश्चित करी गई थी इकतीस, इकतीस मई को बोला था कि क्रांति करवाएंगे हम, और सैनिकों ने पहले ही दंगे करवा दिए और उसकी वजह से 10 मई यानी कि लगभग 20-21 दिन पहले क्रांति शुरू हो चुकी थी। तो ये बड़ा पंगा हुआ था, सैनिक कारण उस समय के तत्कालीन कारण थे, वो भी जानेंगे हम। तो यार काम के पॉइंट है सारे के सारा चैप्टर बिल्कुल डिटेल में जानेंगे हम इसमें, मतलब जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सारे करने हैं आपको इस चैप्टर से। तो चलो कारण जानते हैं। पहला बड़ा कारण था भारतीय सैनिकों को कम वेतन देना। अब सेना के अंदर दो प्रकार के लोग थे, या एक तो अंग्रेजी लोग थे जो इंग्लैंड से आए हुए थे, ब्रिटेन से आए हुए थे, और दूसरे थे भारत वाले लोग। तो इन्होंने क्या कर रखा था, जो वहाँ से उनके देश से आ रहे थे उनको तनख्वाह दे रहे थे ज़्यादा, अब भारत वालों को दे रहे थे कम। यार ऐसे कैसे, मतलब का, काम उनसे भी उतना ही करवा रहे हैं, हमसे भी इतना ही करवा रहे हैं, और तनख्वाह हमें कम उनको ज़्यादा, ये पोपट नहीं चलेगा। तो लोग भड़के हुए थे, मतलब सैनिक भड़के हुए थे। भारतीय सैनिकों के योग्य होने के बावजूद भी सेना में उच्च पदों से वंचित रखना, यानी कि जो बड़े अफसर अधिकारी पद जो थे उनमें सारे अंग्रेज थे, भारतीयों की इज्जत ही नहीं थी उस मामले में, तो उससे भी लोग नाराज थे। अंग्रेजी साम्राज्य में विलय किए जान किए गए राज्यों के सैनिकों का बेरोजगार होना। हुआ क्या था, धीरे धीरे जो है अंग्रेजी सरकार अपना साम्राज्य विस्तार कर रही थी, पूरे भारत पे कब्जा करती जा रही थी। तो जो लोग, जो सैनिक जो है किसी राजा में किसी रियासत में काम कर रहे थे वो तो बेरोजगार हो गए, धंधा पानी चौपट हो गया, तो उसकी वजह से जो है वो सैनिक भी परेशान हो चुके थे, उनको भी, उनके मन में भी गुस्सा दबा हुआ था।
भारतीय सैनिकों को समुंदर पार भेजना, अब ये वो कारण था भाई, समंदर में उड़ती बनूं मछली बनूं ऐसा नहीं काम चल रहा था वहाँ पे। वहाँ पे क्या चल रहा था कि भाई भारत वाले लोग ये मानते थे कि समुंदर में तैर के मतलब जहाज में बैठ के जाना उनके लिए अपमान था। भारत वाले लोग ये मानते थे भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, ये हमारे धर्म के खिलाफ है। लेकिन अंग्रेज उनको उठा के इंग्लैंड ले गए जहाज में भर के। तो भाई उसकी वजह से जो है सैनिक नाराज हो गए बहुत ज़्यादा। चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग अनिवार्य करना उस समय जो है सबसे बड़ा कारण था, तत्कालीन कारण रहा ये, जिसकी वजह से क्रांति बर्बाद भी हो गई थी और खतरनाक भी हो गई थी। चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग, ये वो काम क्या था कि गाय और सुअर की चर्बी का लेप वहाँ पे लगाया जाता था उन गोलियों के ऊपर, और उन गोलियों को जो है बंदूकों में भरने से पहले मुंह से छीलना पड़ता था, जिनको हम कारतूस कह रहे हैं ना, गोलियां होती है वो, तो उनको जो है मुंह से छीलना पड़ता। और ये जो है हिंदू धर्म और मुसलमानों के लिए, दोनों के लिए अपमान की बात थी, जिसकी वजह से ये क्रांति बहुत तेजी से भड़क गई थी। और इसी क्रांति, ये जो विद्रोह हुआ था, इसमें कोई नेता तो होगा, कोई सबको लेके चलेगा भाई ऐसा ऐसा कांड हो रहा है, तो उसके चलते जो है मंगल पांडे को फांसी दे दी गई थी। और जैसे ही उसको फांसी दे दी गई, जनता भड़क गई भाई, मतलब सैनिक भड़क गए और फिर धीरे धीरे पूरा देश भड़क गया था अंग्रेजों के खिलाफ में। चलो अब हमसे पूछा गया है अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के लिए उत्तरदायी तत्कालीन कारण क्या थे। तत्कालीन कारण समझते हो ना, मतलब उस समय अठारह सौ सत्तावन मतलब छप्पन में चालू हुआ था मामला सारा, छप्पन के आसपास की बात है। तो उस समय जो है ये क्रांति सत्तावन में जो क्रांति हुई, इसके उसी टाइम के कारण कहते हैं उस साल के आसपास क्या ऐसा बवाल मचा कि सौ साल से लोग उस जुल्म को सहते आ रहे थे अंग्रेजों के, लेकिन उस साल नहीं सहन हो पाया। चलो जानते हैं उसके बारे में। अठारह सौ छप्पन में कंपनी सरकार ने सेना में पुरानी बंदूकों के स्थान पर नई बंदूकें सेना को दे दी। इनका नाम भी लिख रखा है एनफील्ड राइफल, नहीं याद रहे कोई बात नहीं, ऐसे लिख देना पुरानी बंदूकें बदल दी, नई बंदूकें दे दी उनको, ठीक है। इन बंदूकों में प्रयोग होने वाले कारतूसों को मुंह से छीलना पड़ता था। इन कारतूसों को चिकना बनाने के लिए गाय व सुअर की चर्बी का प्रयोग किया जाता था। अभी आपको सोच रहे हो भाई गाय और सुअर की चर्बी कैसे लगाते होंगे, है ना। देखो होता क्या था, चर्बी में से जो है ना ऐसे मतलब बोल सकते हो क्रीम सी निकलती है, ठीक है ना, मतलब तो उसको जो है चिकना बनाने के लिए स्मूथ ऐसे फील आए, मज़ेदार लगे वो, तो उसकी वजह से वो लोग उसके ऊपर जो है ताकि वो गोली ख़राब भी ना हो, तो उसके चक्कर में वो इनका जो है लेप लगाने लगे थे, उस क्रीम सी को लगाने लग गए थे। अब ये तो अपमान की बात थी ना, कुछ भी हो चाहे, तो हत्याएं भी हो रही थी गाय की, तो वो भी एक इशू रहा होगा। यह सूचना जब भारतीय सैनिकों को पता चली तो वे बहुत गुस्सा हुए, क्योंकि गायें प्रत्येक हिंदू सिपाही के लिए एक पवित्र पशु है। गायें तो भगवान के समान मानी गई है ना हिंदू धर्म में, और मुसलमान जो है सुअरों से नफरत करते थे। तो अतः सुअरों चर्बी वाले कारतूस जो है अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति का तत्कालीन कारण बनकर उभरे थे।
<clears throat> चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न नंबर छः, अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के महत्व पर चर्चा कीजिए। यानी कि हमको इंपॉर्टेंस बतानी है, ये जो क्रांति हुई अठारह सौ सत्तावन की, ये इतनी जरूरी, मतलब क्रांति तो हो गई थी, लेकिन इसका फ़ायदा क्या हुआ, इसका असर क्या पड़ा उस टाइम पे बाद में, या उसके कुछ साल के बाद या कुछ सौ साल के बाद भी कब क्या असर पड़ा वो हमको यहाँ पे बताना है। चलो जानते हैं, पहले थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे क्रांति क्या थी, उसके बाद में हम शुरुआत कर देंगे इसकी बताने की कि क्या क्यों क्यों जरूरी था, क्या क्या फ़ायदा हुआ इसका। तो अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति में भारतीयों का अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने का पहला संगठित सामूहिक प्रयास असफल रहा। सामूहिक यानी कि पूरा देश इकट्ठा होकर हर कैटेगरी के लोग जो है इसमें इकट्ठा हो गए और उन्होंने जो है इसको अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने का प्रयास किया, क्योंकि उस समय अंग्रेज एक बड़ी सामुद्रिक शक्ति थे। क्रांति की तिथि 31 मई अठारह सौ सत्तावन तय की गई थी, लेकिन चर्बी वाले कारतूसों की घटना के कारण यह 10 मई को शुरू हो गई। यानी कि बोला तो गया था, सारे देश में ऐसे बताया गया था कि भाई इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन को हम पूरे देश में क्रांति करेंगे, लेकिन 21 दिन पहले क्रांति चालू करवा दी। यह महान क्रांति संघर्ष ने, इस महान संघर्ष ने कंपनी साम्राज्य की जड़ें हिला दी। ऐसा लगने लगा था अंग्रेजों को कि अगर वो तो धोखेबाज निकला था एक बंदा और उसकी वजह से ये क्रांति फैल हो गई, और मतलब पहले पता लग गया और धीरे धीरे जो है मामला सटकाते गए, अंग्रेजों को पता लगा, भनक आ चुकी थी। नहीं तो जो है शायद अंग्रेज भारत से उसी टाइम बाहर हो सकते थे, देश निकाला हो जाता अंग्रेजों का। लेकिन इसने भी जो है फिर भी उसके बावजूद भी क्रांति ने लोग सरकार की जड़ें हिला दी, सरकार को डरा दिया बुरे तरीके से कि लोग कितना गुस्सा है तुमसे। अठारह सौ अट्ठावन में इंग्लैंड की संसद में पारित एक्ट के अनुसार कंपनी राज का अंत करके भारत को इंग्लैंड के अधीन कर दिया गया। ईस्ट इंडिया कंपनी जो है सोलह सौ में भारत आई और उसी के अधीन में अभी तक काम चल रहा था, लेकिन इस क्रांति के बाद में तय किया गया कि सारा नियंत्रण इंग्लैंड की रानी के पास रहेगा, इंग्लैंड के पास रहेगा। अब ये कंपनी का यहाँ पे कोई काम नहीं है, कंपनी को हटा दिया बीच में से। इंग्लैंड सरकार ने घोषणा की कि अब किसी भी भारतीय राजा का राज्य नहीं छीना जाएगा, जो कि कंपनी बार बार छीन रही थी। डलहौजी लैप्स की नीति लेके आया, बेचारों को बेटे नहीं लेने दिए और हथिया ली जमीन, कुछ राजाओं को मरवा दिया, कुछ से धोखाधड़ी करके हथिया लिए, जो भी तरीका उन्होंने अपनाया। तो अब बोला कि अब से किसी राजा का राज्य हम नहीं छीनेंगे। उनके आंतरिक, देखो भाई सारी जनता भड़की हुई थी ना, राजाओं को भी शांत कराना था, राजा लीडर थे खासतौर पे, तो लीडरों को शांत करवाना था, लोगों को शांत करवाना था, तो कुछ ना कुछ बहाना देना पड़ेगा उनको, तो वही कर रहे थे ये। उनके आंतरिक मामलों में हम हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा और उनको पुत्र गोद लेने, उनके उत्तराधिकारी मनोनीत करने का भी उनको अधिकार दे दिया। लेकिन उनको इंग्लैंड के शासन के अधीन माना गया, मतलब उनको ऐसा एज जो है उसके अंडर में ही माना गया, बट आज़ादी दे दी काफ़ी हद तक उस चीज़ में। सैन्य प्रशासन में भी अनेक बदलाव किए गए। सेना में यूरोपियन सैनिकों सैनिकों की संख्या बढ़ा दी गई। सेना का तोपखाना और गोला बारूद यूरोपियन सैनिकों के अधीन रखने का निश्चय किया गया। अब ये तो आप चीज़ खुद ही समझ सकते हो यार, देश में क्रांति हुई थी, किसने करी थी? भारत वाले लोगों ने। अब भारत वाले लोग ही क्रांति कर रहे हैं और गोला बारूद किसके पास रहेगा? भारत वालों के पास कि भैया भारतीय है ये बंदा और ये बंदा संभालेगा सारे का सारा मामला, यानी कि गोली बारूद मिसाइलें जो भी कुछ है वो भारत वाला संभालेगा। तो भाई क्रांति हुई तो सबसे पहले किसके पास जाएंगे वो बंदूक के गोले? भारत वालों के पास में। तो इन्होंने वो गड़बड़ नहीं होने दी, क्योंकि पिछली बार ऐसा हो गया था। तो अब की बार इन्होंने सारा जो कंट्रोल था वो अंग्रेजों के अधीन कर दिया, अंग्रेजी सरकार के अधीन ही रखा, अंग्रेजी सैनिकों के अधीन रखा। सेना का इस प्रकार पुनर्गठन किया गया कि उनमें एकता की भावना पैदा ही ना हो। अब उनको अलग अलग कर दिया, जातीय भेदभाव और बहुत सारी चीज़ें करके उनको अलग कर दिया गया। सेना का आधार जातीय रखा गया और इसी क्रांति से बाद में भारतीय स्वतंत्रता का रास्ता खुला और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश को आज़ादी मिल गई। ये तो काफ़ी बड़ा, सब जानते हैं, देश आज़ाद हो गया था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो इस तारीख के बाद में जो है, मतलब इस तारीख से पहले जो क्रांतिकारी आए, नेता आए, तो वो इसी क्रांति अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से प्रेरित थे और उन्होंने फिर देश की आज़ादी में अपना योगदान दिया था। चलो अभी हम जानते हैं हरियाणा की अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति में क्या भूमिका थी, यानी कि हरियाणा ने क्या किया उस टाइम पे जब वो क्रांति चल रही थी। तो हरियाणा से भी बहुत सारे जो नेता थे वो उभर कर सामने आए और उन्होंने जहां आसपास अंग्रेज भटक रहे थे उनको पेलना शुरू कर दिया यार। भारतीय शासकों का दिल्ली पर अधिकार होने के बाद भारतीय सैनिकों ने गुड़गांव के कलेक्टर फोर्ड को खदेड़कर गुड़गांव पर कब्जा कर लिया। हरियाणा में राव तुलाराम ने रेवाड़ी में, लाला हुकुमचंद जैन ने हांसी में, कोमा आ जाए यहाँ पे, मोहम्मद शहजादा आज ने हिसार में, नूर समद खान ने रानिया में, अब्दुल रहमान एवं उसके दामाद समद खान ने झज्जर में और राजा नाहर सिंह ने बल्लभगढ़ में क्रांति का बिगुल बजाया। यानी कि ये वो नेता थे जिन्होंने लोगों को अपने साथ इकट्ठा किया और बोले भगा दो अंग्रेजों को, मार डालो। सितंबर अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों ने कड़े संघर्ष के बाद दिल्ली पर वापस से कब्जा कर लिया। वैसे क्रांति हुई थी खतरनाक वाली, लेकिन धीरे धीरे अंग्रेजों की टेक्निक कुछ भी करके जो है उन्होंने उस क्रांति को ख़त्म कर दिया था। अब यहाँ पे जो नाम है वो अगर आपको नहीं याद रहते तो मैं आपको बता देता हूँ। देखो, राव तुलाराम रेवाड़ी में, ठीक है, लाला हुकुमचंद जैन हांसी में, और ये और यहाँ पे राजा नाहर सिंह बल्लभगढ़ में। तो ये तीन नाम तो जरूर याद रखने हैं, बाकी याद रहे तो अच्छी बात है, नहीं रहे तो कोई बात नहीं, भूल जाना, ठीक ठीक है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं हम। अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति भारतीयों में राष्ट्रीय विचारधारा के उदय में किस प्रकार सहायक सिद्ध हुई, यानी कि जो ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी इससे भारतीय लोगों की विचारधारा कैसे बदली, क्या फायदा हुआ इस क्रांति का, या कुछ फायदा ही नहीं हुआ, ऐसे फालतू में निकल गई? ऐसा नहीं था, फायदा हुआ था यार, बहुत फायदा हुआ था। यह स्वतंत्रता संग्राम विदेशी शासन को उखाड़ फेंकने के लिए लड़ा गया था। इसमें जनसाधारण की भागीदारी सराहनीय थी। संग्राम के दौरान सैनिक जहां से गुजरते थे स्थानीय लोगों की सहानुभूति उनके साथ होती थी। खाने पीने को, आराम करने को, हर चीज़ उनको मुहैया कराई जाती थी। संग्राम में स्त्रियों ने भी भाग लिया। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने महिलाओं की एक टुकड़ी बनाई और उसे प्रशिक्षण भी दिया। यह महान क्रांति अपने मूलभूत उद्देश्यों को परिपूर्ण करने में सफल रही। इससे भारतीय स्वतंत्रता का मार्ग प्रशस्त हुआ और 15 अगस्त उन्नीस को भारत को आज़ादी मिल गई। कुल मिला के अगर ये क्रांति नहीं होती ना तो अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता संग्राम था वो भी नहीं होता, मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस का जो आज़ादी का लड़ाई हुई थी वो भी नहीं होता और देश शायद आज़ाद होता भी नहीं अगर ये क्रांति नहीं हुई होती। अब यहाँ पे हमसे पूछा गया है अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति का स्वरूप कैसा था, बात बताइए, चर्चा कीजिए। स्वरूप का मतलब है कि वो कैसी थी, उस क्रांति के अंदर क्या हुआ था वो हमको यहाँ पे बताना है। देखो अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति गौरवमयी थी। ब्रिटिश अधिकारियों और साम्राज्यवादी लेखों लेखकों ने इसे निजी कारणों से सैनिक विद्रोह, मुस्लिम षड्यंत्र, ईसाई विरोधी विद्रोह, सामंतवादी प्रतिक्रिया सिद्ध करने का असफल प्रयास किया। लोग यानी कि वो लोग ये साबित करना चाहते थे कि ये पूरे देश की क्रांति नहीं है, ये सैनिक भड़के हुए, किसी ने भड़का दिया इनको, मुस्लिमों ने षड्यंत्र कर रखे हैं, मतलब ऐसे अलग अलग नामों से पुकार रहे, लेकिन भाई मानने को तैयार नहीं थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ने अंग्रेजी सरकार को पूरा हिला रखा था। परंतु ब्रिटेन के प्रसिद्ध राजनीति राजनीतिज्ञ डी डिजरेली ने इसे राष्ट्रीय विद्रोह कहा है। कई अन्य विदेशी लेखकों ने भी इसे ऐसा जन विद्रोह कहा जिससे अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने का सामूहिक प्रयास किया गया। यानी कि सब लोगों ने मिलकर सोचा, मतलब काम भी किया यार, तो अपनी जाने प्राण सब त्याग दिए थे उन्होंने, तो सब लोगों ने मिलकर वो कोशिश करी थी। इस संघर्ष में लाखों जानें चली गई। यह इतना व्यापक था कि उत्तर एवं मध्य भारत के साथ साथ दक्षिण पूर्व पश्चिम भारत में भी फैल गया। सैनिकों के अतिरिक्त सजा पाने वालों में नागरिक ज्यादा थे। सभी धर्मों और वर्गों के लोगों ने इसमें भाग लिया। इसी के आधार पर सर्वप्रथम विनायक दामोदर राव सावरकर ने 1908 से में जो है अठारह सौ सत्तावन के महान संघर्ष को भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा था। क्या कहा था इस बंदे ने? विनायक दामोदर सावरकर ने जो है कहा था बाहर, ये जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी ना, इसको पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा, और दूसरे में तो आज़ाद ही हो गए थे हम लोग, है ना, तो ये सीन हुआ था। चलो अगला प्रश्न पढ़ते हैं और वो है सूर्यास्त कानून क्या था। देखो ये क्वेश्चन ज़्यादा बड़ा नहीं आएगा, दो नंबर में आएगा, मैक्स टू मैक्स, एक नंबर में भी दे सकते हैं भाई, भरोसा नहीं है, लेकिन दो नंबर में मान लो मैक्स टू मैक्स की दो में दे देंगे, एक में भी दे सकते हैं। तो ये कानून क्या था, सत्रह सौ तिरानवे की बात है। सत्रह सौ तिरानवे के बंगाल में स्थायी बंदोबस्त के आधार पर सत्रह सौ चौरानवे में लागू किए गए सूर्यास्त कानून के तहत यदि एक निश्चित तारीख तक तिथि को सूर्यास्त होने तक जमींदार जिला कलेक्टर के पास भू राजस्व की रकम जमा नहीं करता था तो उसकी पूरी जमींदारी नीलाम कर दी जाती थी। यानी कि एक तारीख तय की गई कि इस तारीख को इस तारीख के मतलब अंधेरा होने तक में अगर तुमने जो किराया है जो ज़मीन का कर लेते थी सरकार, ब्रिटिश सरकार, तो अगर उसको जो है तुमने टाइम से कर नहीं दिया तो तुम्हारी ज़मींदारी छीन ली जाएगी और तुम्हारी जितनी ज़मीन है सारी को हम बेच देंगे। तो ये उनका फंडा था और जिसके चलते बहुत सारे ज़मींदारों ने अपनी ज़मीन गंवाई भी थी यार लिटरली। चलो ये थे आपके इस चैप्टर से क्वेश्चन आंसर जो कि मेरे को लगा मेन मेन है, एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस रहेंगे। बाकी जो है अगर आपका यूटी होता है या कुछ भी होता है तो वहाँ पे जो क्वेश्चंस आते हैं वो भी हमें कमेंट में बताना, ताकि जो है हम आने वाले टाइम में उनको भी यहाँ पे ऐड कर सके, उनके भी सॉल्यूशंस दे पाएँ और और स्टूडेंट की भी हेल्प हो पाएगी, ठीक है।
बाकी ये क्वेश्चंस जो है ना आपको अच्छे से प्रिपेयर करने हैं और बस यही था इस वीडियो के अंदर। चलो वीडियो ख़त्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेके ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।